नमस्ते नमस्ते इस्टुडेंट आज का हमारा टोपिक है दो चरो वाले रेखिक समी करण यह कक्षा नौ का भी लेसन है पूरा का पूरा और रीट का भी यह एक टोपिक है तो इस वीडियो में हम इस पूरे लेसन को कवर करेंगे चलिए हम सुरू करते हैं दो चरो वाली रेखिक समी करण का सारव भूमिक सूत्र है AX प्लस BY प्लस C भरावर 0 अब आगे इसका और देखते हैं कि A परिमित दो चरो वाली रेखिक समी करण में यह परिमित रूप से अनेक हल होते हैं यह समी करण का हल करते हैं तो अनेक हल प्राप्त होते हैं प्रतेक दो चरो वाली रेखिक समी करण का आलेक एक सीधी सरल रेखा प्राप्त होती हैं एक्स बरावर जीरो हो तो अगर समी करण में एक्स बरावर जीरो हो तो बाई अक्ष का समी करण होता है तो बहें समी करण वाई अक्ष का होता है यदि बाई बरावर जीरो हो तो बहें समी करण एक्स अक्ष की होती है भाई वरावर ए होने पर आलेक या graph x के समांतर होता है और भाई वरावर mx होता है अगर x किसी संक्या से गुणा में है और बरावर भाई है तो ऐसी समीकर्ण में graph मूल बिंदु से ऊपर के जाएगा दो चरोवाले रेखिक समीकरन की आलेक परिस्तित प्रतेग बिंदू रेखिक समीकरन का एक हल होता है जैसे हमें सीधी लाइन प्राप्त होती है तो इस लाइन पर प्रतेग बिंदू रेखिक समीकरन का हल होता है अब इसका उल्टा कर दे तो प्रतियक हल रेखिक समीकान का एक बिंदु है अब हम यहां देखते हैं किताब के अंदर से जो मैनमेन चीज लिए है तो एकजामपल है तो पहला क्या है कि एक चर को दो चर में बदलना आपको एक चर दे दिया जाएगा और उसे दी चर में बदलना होता है जैसे टू एक्स प्लस फाइव अब यह दी चर है एक चर है यानि बाई नहीं है तो इसे बाई लाने के लिए क्या करेंगे बाई को जीरो से गुणा कर देंगे तो हम इंको निकालेंगे तो बाई का मार बैसी जीरो आ जाएगा तो 2X माइनस 0Y प्लस 5 बरावर 0 तो हमारी ये दी चर स्मिकर बन जाती है इसी तरह से अगला एक्जांपल है एक्स बरावर माइनस 5 दिया हो तो इसको दी चर में बदलते है तो x प्लस 0y प्लस 5 वरावर 0 फिर अगला है 2x प्लस 3y वरावर 0 तो इसको बदल देंगे 2x प्लस 3y माइनस 0 वरावर 0 अब हम आगे की और चलते हैं हमने समी करणों को एक चर्षे दीचरा बदलना देख लिया और अब हम देखते हैं रेखिक समी करणों को हल करना यनकी दीचर वाली समी करणों को किस तरह से हल करते हैं एक गात वाली को तो जैसे समी करण दीव हुई है हमें अब इस समी करण में कोई से भी चर्का मान कुछ भी रख देते हैं आप दूसरे चरक पने आप आजाएगा. उधारन के लिए जैसे हमने ने बाई का मानु जीरो रखा, तो X का मान अपने आप आजाएगा, यानि कि मानननि कि माइनस पाँच बठे 3. अगर बाई का मान हम एक राखते हैं, तो पिर X का मान बदल जाएगा. इस तरह से बार बार हम भाई का मान बदल लेंगे तो उसी तरह से X के मान भी बदल जाएंगे अब देखते हम रेखिक समी करण यानि कि D चरवाली एक गातिय रेखिक समी करणों के आलेख किस तरह से प्राप्त होते हैं तो इससे जो प्राप्त होंगे आलेख यानि ग्राफ वो सीधी रेखा होगी चाहिए सीधी रेखा यह मान सकते हैं यह मान सकते हैं सीधी रेखा प्राप्त होगी अब ऐसी इस्तिती में अब इन समीकरणों से तीन प्रकार के हमें ग्राफ प्राप्त होते हैं तो पहला ग्राफ जब बाई बरावर के एक्स होता है तो हमें ग्राफ प्राप्त होगा मूल बिंदू से गुजरता हुआ मिलेगा तो चाहिए ऐसी भोष सकता है ऐसी भोष सकता है मूल बिंदू के मद्द से गुजरता है दूसरी कंडिशन में जब X बरावर A हो तो मिलने वला ग्राफ बाई अक्ष के समांतर होता है ये बाई अक्ष है तो इसके समांतर प्राप्त होगा जब x बरावर a होतो हूए यानि कि a का मान है लेकिन by का मान यहाप है नहीं दिरखा by का मान फिर अगला है जब by बरावर a होतो है यानि 番 का मान दिरखा है तो प्रात ग्राफ यानि का आलेक x अक्च के समांतर होता है तो ये था हमारा दोचर वाले रेखिक समी करना तो इसी साथ में ये टोपिक भी कम्प्लीट होता है वीडियो को लाइक करना चैनल को सबिस्क्राइब करना कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताना और धन्यवाद